हाई फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल फ्रेंड्स आज के इस वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं कि आप कैसे घर पर बड़ी ही असानी से अपने मस्से या फिर दिल को हटा सकते हैं इस रेमिडी के कोई साइड इफेक्ट नहीं है फ्रेंड्स नाहीं आपके च सब्सक्राइब करने वाली वीडियो देखी होगी बहुत ही जादा इफेक्टिव रेमिडी है वह बहुत सारे लोगों ने ट्राइब भी किया है तो आप चाहें तो वह वाली रेमिडी भी यूज कर सकते हैं उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूंगी अबसारी वीडियो देखी होगी कि घोडे के बाल से अपने मस्य को हटा सकते हैं या फिर आप अगर बती से जला कर सकते हैं तो सकता है उससे आपके मस्य चले जाएं बट उससे क्या होगा जलने का निशाना जाएगा आज इस रेमिडी की हम बात करेंगे उसमें कोई भी र इस सकते हैं सैट किया इंगिडियन है वे हम चाहिए वह है बेकिंग सोडा जिसे हम मीठा सोडा भी कहते ही है एक होता है कीखी यहाथा जिए आतो रसांफरं आपको लेना हैकि यह नतों है यह गyourकिस नानी को कैसे बनाना है एक बााउन वारि आक आप् स्पून ए सेट से मे एक श्पून में हमने बेकिंग सोडा निकाल लिया है आप देख सकते हैं बेकिंग सोडा निकाल लिया है और इसमें हम अभी एपल साइडर विनेगर डालेंगे आप देखेंगे इसमें बुलबुले निकल रहे है इसको मिक्स कर लेंगे इस तरह का पेस्ट बनकर तयार हो जाएगा इसे आपको अपने मस्यों तिल के उपर लगाना है आपको इस रेमेडी को थर्टी मिटस तक अपलाई करके रखना है आपको थोड़ी पोच जलन हो सकती है अगर आपसे जलन परदास नहीं होती है तो आप ओंटी मिटस तक भी रख सकते हैं आप इसे वन आर्ट तक रख सकते हैं इस रेमेटी को अप्लाई करने से पहले आपको इस एरिया को ग्लीन कर लेना है और आर तक आपको नॉर्मल वाटर से वाश कर लेना है आप इसे मौर्निंग में या फिर नाइक में किसी भी टाइम यूज़ कर सकते हैं दिन में आप एक बार यूज करें इस remedy को आपको continuous 10 days तक इस remedy को यूज करना है और 10 दिन में यह जो आपके मस्सें या उब्रेवे तिल होते हैं सूप कर जड़ जाएंगे एक important बार दोस्तों आपको ऐसे तिल पर apply करना है जो थोड़े से उब्रेवे होते हैं जो बिल्कुल flat होते हैं तो आपके तिल पर apply करना है जो थोड़े बेख होते हैं और थोड़े से उब्रेवे होते हैं और दोस्तों आपको याद रखना है कि आपको उसी एरिया पर apply करना है जहां पर आपके मस्से या तिल है उसके आसपास के स्किन पर अप्लाई नहीं करना है वरना आपके जो स्किन है वो डेमेज हो सकती है अगर आपके तिल और मसे हैं और आप उसे रिमूब करना चाहते हैं तो आप इस रेमेडी को यूज जरूर करिएगा और इससे पहले जो मैंने रेमेडी बताई थी वह बहुत सारे लोगों न नहीं आपके फैमिली फ्रेंड्स में किसी को तिल्या मसे हैं तो आप उसके साथ ये वीडियो शेयर भी कर सकते हैं तो वीडियो पसंदा यह तो लाइक करिएगा चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा मिलते नेक्स वीडियो में थैक्स फॉर